प्राची एक ऐसा नाम जो कि मेरे ज़िंदगी में आई थी बहुत खुशियाँ लेके, बट गई है बहुत दुख देके एंड पूरा ज़िंदगी भर वो दुख मैं सहता रहूँगा। जब एक साथ होते थे तब ऐसा लगता था कि अप्सरा भी उसके सामने कुछ नहीं है एंड उसके साथ बिताया हुआ दिन मेरे लिए Golden Memories बन के रह गए। बट एक दिन वो ऐसे करके मुझे छोड़ के अकेला चली गई एंड उसके बाद मैं एकदम पूरा अकेला हो गया एंड मेरा इस दुनिया में कोई नहीं रहा। बट उसका याद मुझे आज भी रुलाता है, आज भी उसका याद आता है एंड आज भी उसको याद करके मैं रोता हूँ। सो गाइस, पिछले वाले वीडियो में जो कि मैंने प्राची के बारे में बताया था, उसके बाद आप लोगों ने इतना ज़्यादा आप लोग मुझे इमोशनल कर दिया, लाइक मैं सोच भी नहीं सकता था। एंड गाइस उसके बाद सारे बंदे कमेंट कर रहे थे कि सेकंड पार्ट लाओ, सेकंड पार्ट लाओ, सेकंड पार्ट लाओ, बट सेकंड पार्ट कहाँ से लाएगा इस, मतलब कुछ तो बचा ही नहीं था। मैं सब कुछ आप लोगों को एकदम खोल के बता दिया ताकि मेरा दिल एकदम हल्का हो जाएगा इस, ठीक है। सो उसके बाद बहुत सारे बंदों ने बोला प्राची का डेट कैसा हुआ, डेथ मतलब डेथ कैसी मरी वो, उसके बाद मरी तो नहीं है गाइस, वो मेरे दिल में अभी भी ज़िंदा एंड पूरा ज़िंदगी मतलब पूरा ज़िंदगी भर वो मेरे दिल में रहेगी एंड मेरे यादों में रहेगी, वो कभी इस दुनिया को छोड़ के नहीं जा सकती है गाइस, ठीक है। दुनिया को छोड़ के जा सकते बट मेरे दिल को छोड़ के वो, मेरे याद को छोड़ के वो नहीं जा सकते गाइस, ठीक है गाइस। तो गाइस आप लोग बोल रहे थे कि प्राची के साथ प्राची कैसे मरे, उसके बाद आप उसके साथ कैसे दिन बिताए, वो सब हमको स्टोरी टाइम चाहिए। सो गाइस चलो लेके आ चुके हैं। एंड गाइस लिटरली ना बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत करके मैं इस वीडियो को बनाता हूँ, क्योंकि गाइस जब मैं प्राची के बारे में बोलता हूँ ना, आप लोग अगर मेरे लिटरली आप लोग मेरे सामने होते ना तो देखते मेरा आंखों से ना अभी भी आंसू आ रहा है गाइस, ठीक है। बट मैं बहुत कंट्रोल करके वीडियो बनाता हूँ एंड लाइक भाई और मत बोलना, ठीक है, लास्ट वीडियो है गाइस, और मत बोलना। एंड कुछ नहीं गाइस, चलो आप लोग के लिए इतना तो कर ही सकते हैं। गाइस हंड्रेड के के लिए बहुत ज़्यादा करीब, आप लोग जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लेना, तो आप लोग मतलब जब वीडियो देख रहे हो तभी मतलब हो सकता है कि सब लोग सब्सक्राइब कर लो और मतलब हंड्रेड के हो जाए। सो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलो आज के वीडियो में। सो गाइस जैसे कि मैं आप लोग को पिछले वाले वीडियो में बोला था कि गाइस मुझे कुछ नहीं पता था अबाउट कि प्राची की डेथ कैसे हुई, मतलब मैं जस्ट सुना था एंड मतलब अपने मामा का शादी शादी एंजॉय किया था एंड उसके बाद मैं आ गया, बट कुछ नहीं सोचा एंड उसके मम्मी से भी कुछ मेरा बात नहीं हुआ गाइस, ठीक है। बट गाइस उसके बाद मैं आप लोगों को जो बोला था एंड गाइस आप लोग जब डेथ का मतलब कैसे हुई वो जानने की आप लोग कोशिश कर रहे थे, उसके बाद जो है गाइस मैं तीन साल पुराना चीज़ को मैं फिर से जानने की कोशिश की एंड गाइस मैं मतलब पहले कुछ नहीं जानता था, मतलब इतने ज़्यादा मतलब उस मैटर को गाइस आप लोग लिटरली मैं उस मैटर को गाइस अगर मैं मतलब एक बार भी मेरे याद में आता ना तो मैं अकेला अकेला रो पड़ता गाइस, ठीक है। उसके इसके लिए गाइस मैं मतलब आज तक कभी भी मतलब नहीं पूछा कि कैसे मरी वगैरह वगैरह, कैसे किया सीन हुआ गाइस, ठीक है।
सो गाइस
आज के वीडियो में आप लोग को बोलने वाला हूँ कि प्राची के साथ बिता हुआ मेरे दिन कैसा रहा एंड गाइस वो कैसे उसका डेथ हुई। सो वीडियो लास्ट तक देखते रहना।
सो गाइस उसका डेथ का तो कुछ अलग सा रीज़न है जिसको मतलब आप लोग सुनोगे ना गाइस, मैं सुन के मुझे मैं ज़िंदगी में मैं माफ़ नहीं कर पाऊँगा। बट गाइस वो मैं आप लोग को बोलना नहीं चाहता था, बट फिर भी गाइस बोलना तो पड़ेगा एंड कुछ नहीं कर सकते गाइस, ठीक है। तो चलो गाइस उसके साथ बीता हुआ दिन मैं आप लोग को बोलता हूँ गाइस, जिस मतलब जब मैं उसके साथ मिला था गाइस, ठीक है, उस टाइम मतलब गाइस वो मतलब पहला दिन के मैं बा, बात बोल रहा हूँ, पहला दिन गाइस वो इतना शर्मा रही थी, इतना शर्मा रही थी, मतलब मानो कि उसका शादी हो रहा है गाइस, ठीक है। एंड लाइक कि पहले मतलब मैं जाके उसके साथ बात किया एंड वो जस्ट सुनी गाइस, ठीक है, कुछ नहीं बोली, हाँ हंस हंस के बोल रही थी हाँ वैसा वैसा। एंड गाइस उसके मतलब उसका जो आँख था ना गाइस वो एकदम ब्राउन कलर का था, ठीक है गाइस। एंड उसका बहुत लंबा लंबा बाल था एंड देखने में कुछ <laughs> मतलब क्या ही बोला आप लोगों को, मैं मतलब मैं अपने होल लाइफ में इस ऐसी लड़की नहीं देखा, इतना ज़्यादा खूबसूरत थी गाइस, ठीक है। उसके बाद गाइस पहला दिन तो उसने बात नहीं किया, मतलब मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा शर्माती है, नहीं होगा कुछ, मतलब बात नहीं कर पाएगी। बट गाइस जैसे हम लोग एक हफ्ते तक मतलब तीन चार दिन तक हम लोग बात कर लिए, उसके बाद गाइस वो मेरे साथ इतना ज़्यादा खोल के बात करी थी, लाइक मतलब मैं ना ऐसे करती हूँ, मैं ना वैसे करती हूँ, मैं ना स्कूल में ऐसे करती हूँ, मैं ना स्कूल में ऐसे करती हूँ, मतलब पूरा दिन मतलब चपर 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 करती रहती थी। एंड गाइस जब हम लोग डॉग को लेके घूमने जाते थे वो एक एक चीज़ दिखाती थी, ए ना पेड़ है, ए ना वो है, ए ना मतलब इसको ना ये पेड़ बोलते, इसको ना ये पेड़ बोलते, इधर से ना उधर जाते, इधर से ना उधर जाते। भाई मैं <laughs> लिटरली मैं पूछता भी नहीं था, बट गाइस मुझे सब कुछ बताती थी गाइस, ठीक है। एंड गाइस उस टाइम मुझे याद है उसने गाइस एक वो की मतलब वो खरीदा था, क्या बोलते हैं उसको, इयररिंग्स खरीदा था गाइस, ठीक है। एंड गाइस वो ना मुझे मतलब जब खरीद के लाया उसके बाद गाइस मतलब कितने ज़्यादा ज़्यादा पैसों के नहीं थे गाइस, ठीक है, बट उसको अच्छा लगे थे, बट वो मतलब खरीद के लाए। एंड गाइस वो मुझे दिखा कि इसको ना ऐसे पहनते, इसको ना ऐसे पहनते, इसको ना ऐसा लगता है, इसको ना मैं इधर पहन के जा सकती हूँ वगैरह वगैरह वगैरह, मतलब सारा <laughs> कुछ बोल दिया गाइस, ठीक है। सो मतलब उसके साथ जब मतलब जब मैं गाइस उसके साथ रह, रहता था ना तो लाइक ऐसा लगता था कि हेवन में हो गाइस, ठीक है। एंड गाइस वो ऐसा बोलती थी कि आ, मतलब तुम तो जान तुम तो कुछ दिन बाद जाने वाले हो, मुझे भी लेके जाना तुम्हारे उधर, मुझे भी घूमना है गाइस, ठीक है। सो वो तो गाइस इम्पॉसिबल था, बट मैं बोला कि जब उधर कुछ फंक्शन वगैरह कुछ प्रोग्राम वगैरह होगा तब तुम आज मतलब मैं घर में बोलूँगा तो तुम आज आ सकते हो, ठीक है। वैसे भी लाइक पहचान वाले हो गए ना गाइस, ठीक है। एंड गाइस जो मतलब जिस दिन गाइस मैंने उसको प्रपोज किया था एंड उसके अगले वाला दिन गाइस वो मुझे हक करी थी गाइस, ठीक है। एंड गाइस मैं पिछले वाले वीडियो में नहीं बोला गाइस, ठीक है। सो वो जो गाइस <laughs> मतलब टाइम था मेरे ज़िंदगी का सबसे अच्छा सबसे खूबसूरत टाइम था। एंड मुझे लगी नहीं थी कि मतलब लगा नहीं था कि वो मतलब इतनी ज़्यादा फ्री हो जाएगी गाइस, ठीक है, मतलब मेरे साथ। एंड मतलब इतना ज़्यादा अच्छा रहा, हम लोग सुबह को निकलते थे, बात करते थे, शाम को निकलते थे, मतलब कुछ अलग ही। मेरे लिए गाइस उसने ट्यूशन भी मिस कर दिया घर से, <laughs> मतलब निकलती थी ट्यूशन जाने के लिए, मुझे बोलते थे थोड़े टाइम बाद आ जाना डॉगी को लेके, मैं तो जाता था डॉगी को लेके। एंड गाइस हम लोग घूमते थे उधर। एंड गाइस उधर बहुत सारा मतलब पानी पूरी वगैरह मिलता था एंड हम लोग वो जाके एक साथ खाते थे। एंड लाइक हम लोग जब शाम को ना गाइस, शाम को हम लोग जो पहाड़ी के ऊपर जाके बैठते थे शाम को एंड सुबह को, ठीक है, एक बेंच था उधर, अभी भी मुझे याद है। सो उधर जाके जब हम लोग बैठते थे ना, लाइक मतलब हम दोनों इस दुनिया में अकेला है ऐसा लगता था गाइस, ठीक है। सो वो दिन मैं कभी नहीं भूल सकता एंड कभी भूल ही नहीं पाऊँगा गाइस। एंड तो आगे क्या है गाइस, मैं आप लोगों को बताने वाला उसका डेथ कैसा हुआ गाइस, ठीक है। सो गाइस मैं आप लोगों को उससे पहले एक और चीज़ बता दूँ, जो कि पहाड़ियों में रहते हैं गाइस उसको पता है गाइस उधर नेटवर्क अच्छे से नहीं मिलता है गाइस, ठीक है। सो, जैसे कि मुझे जितना तक मुझे पता चला, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ गाइस, ठीक है, बट फिर भी मैं तुम आप लोगों को बोलने वाला हूँ कि जो हुआ गाइस मैं आप लोगों को बोलने वाला हूँ, बट पूरा तो हंड्रेड परसेंट मुझे अभी तक नहीं पता गाइस, ठीक है। तो गाइस पहाड़ियों पे ना उधर नेटवर्क अच्छे से नहीं मिलता है। So according to his mother, sorry according to her mother, मतलब इसके मम्मी के हिसाब से वो गाइस मतलब किसी से कॉल करने के लिए मतलब सुबह अपने डॉगी को लेके नीचे की ओर जा रहा था, ठीक है। एंड आ, मतलब उधर का लोग बोले कि मतलब वो कान में फ़ोन लगा के लाइक ऐसा हड़बड़ी में मतलब जा रही थी एंड रोज रोड क्रॉस कर रही थी गाइस, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि एक गाड़ी ने आके गाइस उसको मारा एंड गाड़ी तो भाग गया। एंड साथ ही साथ मतलब उधर का जो लोग थे वो गाइस उसको लेके हॉस्पिटल में गई, तीन दिन जिंदा रही। उसके बाद गाइस वो इस दुनिया को छोड़ के चली गई। So guys probably most of chance है कि वो मेरे से कॉल कर रही थी, बट लग नहीं रहा था, नहीं तो और किसी से, बट मैं पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, बट जो भी है गाइस अगर मेरे से कर रही है तो <laughs> मतलब मैं ज़िंदगी भर मुझे माफ़ नहीं कर पाऊँगा। एंड क्या ही बोले गाइस, सो पता नहीं गाइस अभी भी hundred percent, but I think guys, ठीक है guys. So I don't know guys वो किसको कॉल कर रही थी एंड उसके फ़ोन में वो मतलब न, वो फ़ोन भी मतलब उसका टूट चुका था, वो नंबर मतलब वो करना इम्पॉसिबल है। एंड गाइस वो अलग सा बात है, एंड जो किस्मत में लिखा था वही होना था। एंड किस्मत में भगवान ने ये लिख के भेजा था कि प्राची मेरा नहीं है, सो नहीं हो पाया। एंड लिटरली गाइस प्लीज़ मैं हाथ जोड़ के एक ही बात आप लोगों से बोलना चाहता हूँ प्राची के बारे में, प्लीज़ और मुझे याद मत दिलाना। हर एक वीडियो में आप लोग प्राची कमेंट करते हो, मतलब प्लीज़ गाइस याद मत दिलाना। और मैं भूलना चाहता हूँ बट प्राची को नहीं, बट वो इंसिडेंट को मैं भूलना चाहता हूँ। जितना मैं याद करता हूँ उतना मैं रोता हूँ। एंड तुम लोग चाहते हो तुम्हारे नॉक भाई ऐसे रो, मतलब <laughs> क्या ही बोले, मतलब वीडियो वगैरह कुछ बनाने का मन नहीं करता है गाइस, ठीक है। आप लोग इतना बार बोल रहे थे, इसके लिए लास्ट वीडियो लाया गाइस। उसके बाद कुछ <laughs> अनुष्का के वीडियो को बहुत सारा वीडियो है गाइस, वो स्टोरी टाइम आप लोगों को सुनाऊंगा। एंड उसके बाद और एक स्टोरी है गाइस जो कि मुझसे किसी ने धोखा दिया था, सो उसका भी गाइस आप लोग के सामने बोलेंगे, आप लोग अगर इंटरेस्टेड हो। सो ये रहा बेसिकली प्राची और मेरा सफ़र एंड उसके साथ बीता हुए दिन एंड उसका कैसे डेथ हुआ था। सो मिलता और एक किसी वीडियो में, और आप लोग लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम लोग हंड्रेड के लिए हंड्रेड के के लिए बहुत ज़्यादा करीब है गाइस, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं और एक किसी वीडियो में, till then take care, bye bye, love you all.